आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रॉक के न्यूव एपिसोड के बारे में जैसा कि WWE ने इस एपिसोड के लिए पहले से ही कुछ मैचेज अनौंस किये हुए हैं देखते हैं और इसके अलावा आज क्या-क्या देखने को मिला इस एपिसोड में आज होब वीडियो आपको पसंद आएगी तो बढ़ते हैं वीडियो तरफ और शुरू करते हैं वीडियो बेल बजा के आज हैं कि मैं रसल मिन्या के हार के बाद रोई थी और उसके बाद घर चली गई थी रसल मिन्या में मुझे जो पैसा मिला वो बैकी लिंच से कम था क्यूँकि मैं वोमेंस टेग्टीम टाइटल डिफेंड कर रही थी जबकि बैके लिंच रॉंडर रोजी के साथ में इवेंट का हिस्सा थी अब मैं खुद स्पोटलाइट में आना चाहती थी और वापसी करते ही मैंने वो बाबी ली है यही वज़ा है कि मैंने वापसी करते ही बैंक्स ने नातालिया को दोया फिननेटी ने स्टील स्टेप्स पर शाशा बैंक्स को दे मारा इसके बाद WWE के ओफिशियल ने आके इन दौनों को रोका इसके बाद हमें रिकोशे वर्सेज डू मेकेंटायर के बीच King of the Ring टूनामेंट का मैस दिखा मैस शुरू होते ही डू मेकेंटायर ने रिकोशे पर जबर जस अटेक करा और अपनी पावर से रिकोशे पर शुरू में ही हावी हो गए अच्छा मैस दिखा इन दौनों के बीच इसके बाद दौनों रिंग साइट पहुँचे जहां रिकोशे ने पलटवार करते हुए डू मेकेंटायर पर अटेक करा रिकोशे ने डू मेकेंटायर को उठाने की कोशिश करी बद डू मेकेंटायर ने उन्हें पटक दिया इसके बाद रिकोशे ने डू मेकेंटायर की क्ले मोर किक को काउंटर करा और 6.30 इस प्लेस मारकर मैच जित लिया और टूनामेंट के अगले राउंड मेच पहुच गए इसके बाद हमें बैक स्टेज ब्रॉनिस्ट्रामेन और सैथ रॉलिंज का इंटर्वी दिखा मैच शुरू होते ही कॉर्बिन ने जवर ज़स अटैक मिच पर करा लड़ते हुए दौनों रिंग के बाहर भी गए और वहाँ भी कॉर्बिन ने मिच पर पकड़ बनाए रखी और मिच को वापसी से रोका इसके बाद मिच ने यस केक्स मारक कर वापसी करी इस बीज दौनों एक दूसरे पर अपना मूव लगाने में फेल हुए एंड मैं कॉर्बिन ने मूव देके ये मैच जित लिया और टूनामेंट के नेक्स राउंड में वो पहुँच गए जीतने के बाद हमें बैरन कॉर्बिन का छोटा सा सेगमेंट दिखा बैरन कॉर्बिन रैम पर जाकर king of the ring chair पर बैट कर कहते हैं कि company के pole के base पर fans चाते थे की कोई भी जीते लेकिन बैरन कॉर्बिन इसको नजीते हैं फिर उन्होंने कहा कि मुझे लोगों को नाराज करने में मजा आता है इसके बाद हमें बैले वर्सेज निक्की क्रोस के बीच मैस दिखा इनके बीच मैस ज़्यादा लंबा नहीं चला शुरू में निक्की ने बैले पर पकड़ बनाने की कोशिश करी बट बैले ने भी निक्की पर अटेक करते हुए इस मैच को जीत लिया इसके बाद बैक स्टेज हमें अकेले ब्राउन स्ट्रॉमेंट का इंटर्यू देखने को मिला जहां उन्होंने कहा कि वो आज AJ Styles को हरा देंगे और Clash of Champions में पहले Raw Tag Team टाइटल डिफेंड करेंगे उसके बाद Seth Rollins को हरा कर Universal Champion बनेंगे मैं इन दौनों मैचेस को जीतने के बाद United States Championship के खलाब भी मैच लोंगा और मैच जीत जाऊंगा ब्राउन स्ट्रॉमेंट कहते हैं कि आज OC के ना होने की वज़े से AJ Styles को मुझे लड़ने में काफी परिशानी होने वाली है King of the Ring टूनामेंट के बाद WWE ने आज Tech Team Termile टूनामेंट का एनौंसमेंट करा एक तरह से ये Gauntlet मैच की तरह ही था उसमें सिंगल स्टार बिढ़ते हैं बड़ इसमें दो टीम के बीच मैच दिखना था जो हारी वो बाहर जो टीम जीतेगी वो आगे निव टीम से मैच कंटीनू करती दिखाई दी जिसमें शुरू में Vikings Rider versus B team के बीच मैच दिखा जो की Viking Riders ने जीत लिया इसके बाद Viking Riders versus OC के बीच मैच दिखा लड़ते लड़ाते ये रिंग के बाहर पहुँचे और मारने में ये इतना भूल गए कि referee इनेर रोक रहा है बड़ ये नहीं रुके दोनों टीम्स को referee इनेर इसक्वालिफाई करके टूनामेंट से बाहर कर दिया इसके बाद Dolls Jiggler, Robert Roode versus Revival के बीच मैच दिखा जीत यहां Robert और Dolls Jiggler की हुई इसके बाद Robert Roode, Dolls Jiggler versus Heavy Machinery के बीच मैच दिखा जीत इस मैच में Robert Roode और Dolls Jiggler की हो गई इन दोनों ने ही ये टूनामेंट जीत लिया इसके बाद हमें Shasha Banks versus Natalia के बीच मैच देखने को मिला Shasha Banks काफी लंबे टाइम बाद रिंग में मैच लड़ने उतरी वही Natalia अपना मार का बदला लेने इस मैच में उतरी मैच शुरू होते ही दौनों ने एक दूसरे पर जवरजस अटेक करा Natalia ने Shasha Banks पर जवरजस मूव लगाई बट कुछ टाइमस में Shasha Banks ने वापसी करते हुए इस मैच को जीत लिया और जीतने के बाद भी उन्होंने Natalia को मारना बंद नहीं करा इसके बाद back stage हमें AJ Styles देखने को मिले जो कहते हैं कि आज OC से मौका उनका चीन लिया गया AJ Styles कहते हैं कि OC को मौका मिलना चीने था लेकिन Braun Strowman को नहीं AJ Styles कहते हैं कि अगर Braun Strowman ये सोच रहे हैं कि मैं हार जाऊंगा तो वो गलस सोच रहे हैं इसके बाद tag team tournament जीत कर Doll Jiggler Robert Root back stage interview में दिखाई दिये इसके बाद मैं में इवेंट में AJ Styles vs Braun Strowman के बीच US title के लिए match दिखा match शुरू हुआ और Braun Strowman ने AJ Styles को उठा कर ring corner पर दे मारा और उसके बाद दो shoulder tackle भी दिये AJ Styles ने वापसी करते हुए counter attack Braun Strowman पर करा और submission भी Braun Strowman पर लगाया जैसे तैसे Braun Strowman उससे निकले तो रैफरी को गलती से move लगा और वो गिर गए इसके बाद AJ Styles ने Braun Strowman को low blow दिया और chair से उन्हें कूट डाला रैफरी उठे और ये कहके match disqualification के ज़री खतम करा कि उन्होंने chair की आवास सुन ली थी इसके बाद OC भी आए Braun Strowman ने इसके बाद गुस्से में आ गए और उन्होंने इसके बाद OC और AJ Styles को सूट डाला यहीं आज रो का एपिसोड खतम हुआ आज का एपिसोड मुझे कुछ खास नहीं लगा हाँ रिकोशे वर्सिस डू मेकेंटार का अच्छा था बट इस मैच में डू मेकेंटार की हार थोड़ा अपसेट करती है WWE में यही होता है एक सूपरस्टार को जवर्जस बुश दिया जाता है फिर उसे अचानक से दणाम कर दिया जाता है आज के एपिसोड का सबसे बेकार मुव्मेंट सेथ रॉलेंस वर्जस ब्राउन इस्ट्रॉमन के बीच मैच अनाउस होना रहा दोनों पार्टनर हैं उसके बावजूद मैच का मतलब समझ में नहीं आता है या तो मैच अनाउस करने से पहले इन दोनों के बीच कुछ खटपट दिखा देते मैच के बल अब एक फॉर्मल्टी के लिए ही होगा ऐसा ही लग रहा है यह देखके वैसे आपको कैसा लगा ऐच के एपिसोट कमेंट करके जरूब बताएगा फिलाल इस वीडियो में नहीं पसंद आए तो लाइक को शेयर करें उस तरह के इंटरसेक अप्डेट्स के लिए चैनल के सब्सक्राब रण पर एंड ओफ डेज के लिए मोर मार का चैनल सब्सक्राब करें मगर प्यार से थैंक यू